दुनिया जो है इतने खूबसूरत नज़ारे में, ये खूबसूरत नज़ारा देखो ज़रा डुडू बसंतगढ़ का, इस खूबसूरत नज़ारे में क्या ढूंढती है? वाटरफॉल ढूंढती है, सेल्फी पॉइंट ढूंढती है।
हम्म हम्म।
ये हमारे साथी ट्रांसफार्मर ढूंढते हैं कि कहीं ना कहीं तो सड़क के किनारे पड़ा होगा, इतना भरोसा हमें बिजली विभाग पे पूरा है।
अब दूसरा एक कारण भी हो सकता है, सड़ गया होगा, खराब हो गया होगा, इसे ऊपर से गांव वाले कांधों पर लाश की तरह लाए होंगे और यहां पर छोड़कर चले गए हैं। अब जब तक इस लाश को उठाने के लिए या तो गाड़ी आए, यानी आपको पता है लाश को उठाने के लिए एम्बुलेंस चाहिए होता है, एम्बुलेंस आएगी तो इसको लेकर जाएगी, तब।
तब तक इसका अंतिम संस्कार नहीं होगा।
और उसके बाद इन, इन ट्रांसफार्मरों का कमाल देखिए, मौसम देख रहे हैं आप, बदल आवा दे, ठीक है नहीं, ओह्दे बाद तुसें पता बदल जे आवा दे ते बरखा भी पौनी, जे बरखा पौंदी है ये ट्रांसफार्मर कमाल के हैं, ये बारिश में भी यहीं पर इसी तरीके से बेचारे बैठे रहते हैं।
Straight Line के प्रोग्राम गल्लां दी गल्ल में आपका स्वागत है।
स्वागत है, शुक्रिया जी तुंदा।
इस बार टोकोगे नहीं?
नहीं टोक नहीं रहा मैं, क्योंकि मी लब्भेआ, लब्भेआ मी लब्भी गया जी। एक और दिक्खी लैओ, एह् ट्रांसफार्मर एक और लब्भी गया, शिड़का उप्पर पेदा जि'यां बाकी जगह रौंह्दा, कल्ला बेचारा पेदा।
ये भी देखिए।
एह् एह्दे उप्पर इक बोर्ड बी लग्गे दा कन्नै कन्नै, दिक्खी लैओ कन्नै कन्नै बोर्ड बी लग्गे दा इत्थै। बोर्ड उप्पर केह् लिखे दा जागता, एह्दे उप्पर केह् लिखे दा, डेट डूट केह् लिखी दी?
मैन्युफैक्चरिंग डेट चार दो हज़ार उन्नीस।
अच्छा, हाले एक्सपायर नहीं होए दा,
नहीं, मैन्युफैक्चरिंग डेट है, एक्सपायर लिखा ही नहीं है।
एक्सपायर लिखे दा नहीं जी।
लेकिन एक चीज़, दुनिया जो है इतने खूबसूरत नज़ारे में, ये खूबसूरत नज़ारा देखो ज़रा डुडू बसंतगढ़ का, इस खूबसूरत नज़ारे में क्या ढूंढती है?
हम्म,
वाटरफॉल ढूंढती है, सेल्फी पॉइंट ढूंढती है।
हम्म, हम्म।
ये हमारे साथी ट्रांसफार्मर ढूंढते हैं कि कहीं ना कहीं तो सड़क के किनारे पड़ा होगा, इतना भरोसा हमें बिजली विभाग पे पूरा है।
आ, आपको मेरा इस पर ज्ञान लेना चाहिए, ज्ञान आप ले नहीं रही हैं, मुझे बड़ा अफसोस है। मेरा ज्ञान आपको ये लेना चाहिए कि कारण क्या है, क्यों यहाँ पर ये ट्रांसफार्मर पड़ा हुआ है। सभी जितने हमारे देखने वाले, अ, भाई बंधु हैं, अ, क्योंकि अज्ज सुरिंदर सागर मेरे कन्नै नहीं, ते उंदा ढिड्ड खराब हा, ते, अ, हाँ, एह् टिक्कियां रक्खी दियां में कन्नै, एह्, अ, एह् तां करियै रक्खी दी क्योंकि गल्ल एह् ऐ कि जनाब एह् गैसी इलाका ऐ, शिड़क शुड़क सारी खराब ऐ, ते हून गल्ल करनी पौनी Hindi च, ते सुनी लैओ तुस।
हम्म। ये टिक्की उंदे ताईं?
मसला बेसिकली ये है जी कि ये जो ट्रांसफार्मर है ये यहाँ क्यों पड़ा है, ये एक बड़ा सवाल है। उस सवाल का जवाब तो पहला ये है कि ये रास्ता ख़राब है, उसकी वजह से यहाँ पड़ा हुआ है। और दूसरा कारण, दूसरा कारण ये है कि जैसे ब्याह के लिए शहरों में पालकी होती है, यहाँ इस ट्रांसफार्मर के लिए पालकी आती है।
तो रास्ता खराब है तो इसको पैदल चलने में दिक्कत हो रही थी।
उस पालकी में इस ट्रांसफार्मर को बिठाना है, चार लोगों ने इसको कंधा देना है और कंधा देकर इस ट्रांसफार्मर को एक गांव में पहुंचाना है। फिर ये ट्रांसफार्मर लगेगा, उसके बाद हलवा बटेगा, उसके बाद बाजाबता इसका रिबन कटेगा और रिबन कटने के बाद फिर गांव में बिजली आएगी।
समझ गए, परेशानी है वो मैं समझ गई।
हम्म
परेशानी ये कि असेंबली चुनाव तो हुए नहीं, एमएलए तो है नहीं, ट्रांसफार्मर का इनॉग्रेशन करेगा कौन?
हम्म हम्म।
इस चक्कर में ट्रांसफार्मर यहाँ पड़ा।
ना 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 ना, समझे नहीं आप, यहाँ देखता कोई नहीं। पीडीडी के चीफ से चीफ इंजीनियर यहाँ तो नहीं आने वाले। अनंत टायल साहब को थोड़ी पता है उनका ट्रांसफार्मर कहाँ पड़ा है। ये तो हमें पता है ट्रांसफार्मर भाई साहब कहाँ पड़े हुए हैं। अब ट्रांसफार्मर भाई साहब यहाँ पड़े हुए हैं। अब दूसरा एक कारण भी हो सकता है, सड़ गया होगा, खराब हो गया होगा, इसे ऊपर से गांव वाले कांधों पर लाश की तरह लाए होंगे और यहां पर छोड़कर चले गए हैं। अब जब तक इस लाश को उठाने के लिए या तो गाड़ी आए, यानी आपको पता है लाश को उठाने के लिए एम्बुलेंस चाहिए होता है, एम्बुलेंस आएगी तो इसको लेकर जाएगी, तब।
तब तक इसका अंतिम संस्कार नहीं होगा।
और उसके बाद इन इन ट्रांसफार्मरों का कमाल देखिए, मौसम देख रहे हैं आप, बदल आवा दे, ठीक है नहीं, ओह्दे बाद तुसें पता बदल जे आवा दे ते बरखा भी पौनी, जे बरखा पौंदी है, ये ट्रांसफार्मर कमाल के हैं, ये बारिश में भी यहीं पर इसी तरीके से बेचारे बैठे रहते हैं।
हम्म,
और आप देखो कि ये ट्रांसफार्मर काफी लंबे समय से यहाँ पड़ा हुआ है, क्योंकि रेता मिट्टी शिट्टी इसके ऊपर पड़ा हुआ है।
थोड़ा थोड़ा जंग लगनी भी शुरू हो गई है। नहीं, ये जंग देख के लग रहा है।
और और मुझे लगता है कोई गांव ऐसा नहीं है, कोई जगह ऐसी नहीं है जो रास्ते में हमने देखी ना हो जहां पर आपको एक ट्रांसफार्मर मिला ना हो।
लेकिन आपको तो खुश होना चाहिए, ट्रांसफार्मर इतने दूर दराज इलाकों में पहुंच रहा है, मतलब बिजली इन दूर दराज इलाकों में पहुंच रही है।
किस बात के लिए? हम्म, हम्म।
कोशिश तो पूरी सरकार कर रही है।
सरकार का कमाल है कि इस पूरे इलाके में बिजली पहुंची है, बल्ब कोई नहीं जल रहा। ये देख लीजिए आप, बल्ब कुतै भी लब्भा दा नहीं तुसें, कोई बल्ब नहीं जला दा,
थोड़ा जूम करी लो, के पता दिखी जाए।
बल्ब बल्ब इक भी नहीं तुसें लब्भा दा। एह्दा मतलब इसलै बिजली नहीं है। ओह् दिक्खी लैओ, ओह् बेचारे लोग ओह् बी परेशान न, ओह् ओह् लोग उत्थै ओह् बी परेशान न। कैह्ली परेशान न? एह् बी धुप्पा ते बिजली कुद्धर ऐ, ते कन्नै असेंगी असेंगी बी दिक्खा दे।
लाटू।
इ'नें पता केह् लग्गा दा, इ'नें बड़े शैल लग्गा दा, इ'नें लग्गा दा एह् ट्रांसफार्मर आह्ले आए दे। ओह् बुला दा हा मी अंकल इक, आखा दा लाइनमैन इद्धर आ, मी सना लाना लाना ट्रांसफार्मर कि नेईं लाना। उस हून उसी केह् सनाचै कि अस ट्रांसफार्मर लाने आह्ले नहीं, इ'यां पत्रकार असें आखा दे तुं'दे ग्रांऽ आए दे हे, पता चला कि जनाब जेह्ड़ा तुं'दा ग्रांऽ ऐ जिसी आखदे बसंतगढ़, बसंतगढ़ जान ताईं तुं'दे कोल शिड़क नहीं ऐ, बसंतगढ़ जान ताईं तुं'दे कोल किश बी नहीं ऐ।
हम्म।
पर गल्ल इक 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 जेह्ड़ी करनी चाहिदी ओह् एह् ऐ कि मौसम बड़ा ठंडा, इत्थै तुसें बिजली दी कोई जरूरत नहीं ऐ। जे तुं'दे कोल बिजली नहीं बी ऐ तां बी कम्म तुं'दा चली पौना। ते हून परती आओ भाई साहब, ते ट्रांसफार्मर भाई साहब, हमें बड़ा अफसोस है कि आप यहीं पड़े हुए हैं और इसके लिए केवल और केवल Jammu Kashmir Jammu power development corporation limited जिम्मेदार है।
ये ट्रांसफार्मर ऊपर।
तो ठीक है, आप यहीं पड़े रहिए, तब तक यहीं पड़े रहिए जब तक विभाग का कोई कर्मचारी जागता नहीं और आपको यहां से उठाकर ले जाता नहीं।
अब मुकदी गल करनी है क्योंकि सागर सर मुकदी गल करते हैं, तो मुकदी गल एह् है, मुकदी गल एह् है कि जेपीडीसीएल बिजली विभाग से जेपीडीसीएल हो गया है, लेकिन उसके बावजूद भी हरकतें वही हैं।
हम्म। मुकदी गल के हम्म।